ये महराश्च्छा सदन में हुआ था कि एक विधायग ने कहा था कि जो नारा चल रहा है कि भारत में रहना होगा तो बंदे मातरम कहना होगा और उनके मजभब में ये उन्हें परमिशन नहीं देता कि आप खुदा के अलावा किसी और के बारे में आप सिर जुकाएं किसी औ के सामने देखे देश सम्मिधान से चलेगा मत और मजभ से नहीं देखे मैं इस्वर का भक्त हूं इस्वर मैं गाद निष्टा रखता हूं लेकिन किसी पाखंड में विश्वास नहीं करता हूं आपने देखा होगा जब मुझे हमारी नौकर साही ने कहा कि नुड़ा लोग जाते हैं चिप निष्टर को नहीं जाना चाहिए मैं उसको उलंगन करके नुड़ा गया कई बार गया आधा दरजन बार जा चुका हूं दूसरे बार मुझे कहा गया कि रात्री में सीम को बिजनौर में निवास नहीं करना चाहिए तो मैं जान बूच करके वहां रुका औ तो मैंने पूछा मैंने का भी क्यों निवास करना चाहिए तो उन्होंने कहा साब दुवारा सीम नहीं बन सकता है तो मैंने कहा मैं दुवारा भी सीम बनूंगा चिंता मत करो दूसरा सवाल यह नहीं है सवाल यह है कि मैं प्रदेश का सीम हूँ आप यह बोलिए ना कि साब वहां रहने की बिवस्ता नहीं है तो जो भी गेस्ट आउस होगा उसी में रहेंगे ना आखिर कोई तो रहता होगा एक कमरा चाहिए मुझे तो सोने के लिए टक्ता चाहिए ओडने के लिए कमबल चाहिए तो कुछ चाहिए थोड़ा है तो इस में जो है क्यों आप इस परकार की बातें करतें मैं गया था रुका था वहाँ पे ऐसे ही आगरा के सरक्ट हाउस के बारे में कह जाता था यानि मुझसे पहले पदा नहीं कोई सीम रुका की नहीं रुका लेकिन कि वहाँ सरक्ट हाउस में जो सीम रुकता है अपसकुन हो जाता है तो मैंने का पूछा मैंने का भी क्या अपसकुन होता है उने का साथ जो है उसकी कुर्सी चली जाती है तो मैंने का जो कुर्सी कल जानी हो आज चली जा लेकिन मैं रात्री को रुकूंगा यही फिर किसी ने का साब यहां पर प्रेत आतमाता है आता ही है तो मैंने का कम से कम उनसे वार्ता करने का उसर मिलेगा ना रात्री में तुम सब सो जाओगे तो कम से कम किसी से बाच्ची तो करूँगा रात्री में कि भई कौन है क्या है तो पाखंड में हमारा कतई विश्वास नहीं है एक और इसलिए मैं इस बात को कह सकता हूं कि भारत का बहुश्य उज्वल है और 2024 में फिर से प्रधान मंतरी मोदी जी के लेडर्शिप में एंडिये बहुमत के साथ आएगी इसमें कोई संदे किसी को नहीं होना चाहिए और बंदे मातरम मैं वापस आती हूं वो उसे घर्म के साथ जोड़ना चाहिए कि नहीं मैंने पहले कहा दिया ना संबिधानिक विवस्ता से देश संबिधान से चलेगा मत और मजब से नहीं जी आपका मत आपका मजहब अपने तरीके से होगा अपने घर में होगा अपने मस्जित अपने इपादत गहा तक होगा सड़क पे प्रदर्सन करने के लिए नहीं और इसको आप जो है किसी भी अन्य तरीके से दूसरे पे थोप नहीं सकते हैं नेशन फ़स्ट अगर देश में किसी को रहना है तो इसको राश्ट को सरोपरी मानना होगा अपने मत और मज़ब को नहीं नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24